विदेशी और संयुक्त प्रोजेक्ट्स। भारत कई ऐसे हथियार और सिस्टम इस्तेमाल करता है जो या तो विदेश से आए हैं या किसी दूसरे देश के साथ मिलकर बनाए गए हैं। भारत और रूस ने मिलकर ब्रह्मोस सुपरसोनिक cruise missile बनाई है, जो दुनिया में अपनी तरह की खास मिसाइल है। अब इसका नया और तेज वर्जन ब्रह्मोस टू भी बनाया जा रहा है। भारत ने रूस से S four hundred air defence system खरीदा है, जिसकी मारक क्षमता 400 किलोमीटर है। France से Rafale fighter जेट और अमेरिका से Apache और Chinook helicopter भी लिए हैं। भारतीय नौसेना अमेरिका से लिए गए P eight आई पोसाइडन निगरानी विमान चलाती है। भविष्य में भारत ड्रेडनॉट पनडुब्बियों में अमेरिका और यूके के साथ साझा किए गए ट्राइडेंट टू डी फाइव मिसाइलों का इस्तेमाल करेगा। भारत ने कई देशों के साथ मिलकर हथियार भी बनाए हैं, जैसे इजरायल के साथ Barack 8 missile system और अमेरिका की कंपनी जीई के साथ तेजस फाइटर जेट के इंजन पर काम हुआ है। अब भारत अपने बनाए हथियार दूसरे देशों को भी बेच रहा है। Akash missile system Armenia को बेचा गया है और फिलीपींस को भी दिया जा सकता है। फिलीपींस ने 2022 में भारत से BrahMos मिसाइल खरीदी थी। कुल मिलाकर भारत की रक्षा तकनीक और हथियार बनाने की ताकत तेजी से बढ़ रही है। डीआरडीओ की नई मिसाइल टेस्टिंग और भारत की बढ़ती अंतर्राष्ट्रीय भूमिका इस विकास में मदद कर रही है।